हाई दोस्तों तो जब मैंने वीडियो स्टार्ट करें थी मैंने सुचा था हम नॉर्मल एक Poco M2 Pro versus Realme 6i comparison करेंगे और उसका मुझे realize हुआ कि यार इतने सारे phone है under 15000 इस टाइम Redmi Note 9 है, Note 9 Pro है, Narzo 10 है, Realme 6 है, Galaxy M21 है और मतलब काफी लोग के मन में डाउट रहता है कि वही किसमे क्या अच्छा है, कौन सा फोन खरीदें, क्या करना चाहिए बात करेंगे फुल-on comparison, Poco M2 Pro, Realme 6i का साथी साथ देखेंगे कि बाकी जितने भी फोन से अंडर 15000 उन सब में आपको क्या चीज़े अच्छी मिल रही है, क्या चीज़े बुरी मिल रही है और अगर आप एक फोन खरीदने का सोच रहे हो अंडर 15000, तो कौन से ऑप्षिन आपके लिए बेस्ट है, चलिए स्टार्ट करते हैं तो पहले ये फोन वोन साइड करके एक बार में आपको पूरा समरी दे देता हूँ तो अंडर 10,000 वाले फोन की बात मैं अलग से करूँगा, यहां पर हम देख रहे हैं 10-15,000 वाले फोन और मेरे साब से ये बेस्ट आप्षिन इस ताइम आपके पास हैं तो यहां सबसे क्लियर बात पहले जो है कि Redmi Note 9 Pro खरीदने का कोई सेंस नहीं है क्योंकि Poco M2 Pro बेसिकली एकदम सेम फोन है बस आपको एक फास्ट चार्जर और साथ में दे रहा है Redmi Note 9 Pro यहां से गायब हो जाता है दूसी चीज रियल मी 6 का प्राइस अब कुछ जादे ही बढ़ा दिया यार 13,000 में अच्छी डील था बड़ अब अब 15,000 से स्टार्ट है 64GB मॉडल तो इसको मैं बोलूँगा वर्थ इट नहीं है क्योंकि 2000 रुपे कम में आपको Realme 6i मिल रहा है जिसमें सब चीज सेम है बस एक 64MP कामरा की जग है 48MP कामरा मिल रहा है वही बात है मतलब ऊपर से देखने में कोई फरक आपको पता नहीं चलेगा अनलेस आप जूम कर करके डीटेल ढूंडो तो Realme 6 अगर आप खरीदने का सोत रहे हो तो पैसे बचाओ और Realme 6i खरीद लो या फिर 1,500 रुपे एक्स्टा डालके Realme 6 Pro खरीद लो जो इस टाइम बेस्ट फोन मुझे लगता है अंडर 20,000 नार्जो 10, Redmi Note 9 का पूरा कंपारजन मैंने किया हुआ है, लिंक आपको यहाँ पर मिल जाएगा डिमे से हर साफ बात यह है कि अगर आपको 64GB स्टोरेज से प्राबलम नहीं है या फिर MicroSD कार्ड अगर आप यूस करते हो वैसे भी तो आपको Redmi Note 9 खरीद लेना चाहिए, वरना नार्जो 10 बेटर है क्योंकि यहाँ पर 128GB स्टोरेज आपको मिल रही है इसके लावा जो कैमरा परफॉमेंस है, बैटरी, चार्जिंग, यह सब काफी बराबर कासा है यहाँ पर यहाँ पर बस वही प्रॉब्लम है कि 720p डिस्प्ले है Note 9 पर अटलीस्ट आपको Full HD स्क्रीन मिल रही है पर Note 9 से सिर्फ 1,000 रुपे एक्स्रा देके आपको Realme 6i मिल रहा है जो मेरे साब से एक बहुत बेटर पैकेज है कैमरा परफॉमेंस भी थोड़ी बेटर है, चार्जिंग स्पीड भी यहाँ पर तेज है डे-to-day परफॉमेंस तेज है और जादा स्मूध भी लगता है यह फोन क्योंकि High Refresh Rate स्क्रीन भी मिल रही है इन दोना फोन से अगर आपको Full Comparison देखना है, लिंक आपको यहाँ पर मिल जाएगा और Galaxy M21 यार अपने Original Price के साब से काफी अच्छा दा फोन बट अभी इसका Price कुछ जादा ही बढ़ा दिया है पर एक चीज जिसमें पीछे रह जाता है इन बाकी सारे फोन से कि Performance यहाँ पर थोड़ी सी Slow Feel होती है क्योंकि Processor उतना Powerful नहीं है इसलिए अगर आपको Gaming करनी है तो तो यह बिल्कुल भी मैं Recommend नहीं करूँगा इसकी जो अच्छे चीज़े हैं कि स्क्रीन बहुत प्यारी मिल रही है यहाँ पे AMOLED स्क्रीन है बैटरी बहुत बड़ी है तो अगर आपको बस वीडियो देखनी है जातर अपने फोन पे उस काम के लिए अच्छा है यह फोन पर अगेन वही बात है कि मेरे साब से इस टाइम इसका प्राइस हो गया है उसके इसाब से value for money यहाँ पे थोड़ी काम हो गई है तो इसके बात रह गये हैं यह दो फोन और मेरे साब से इस टाइम अंडर 15,000 value for money और features के इसाब से दो best phones हैं यह से पहले build quality यह design से start करते हैं तो पहली चीज़ तो realme 6 के dimension यहाँ पे थोड़े छोटे हैं weight भी थोड़ा सा कम है तो हाथ में पकड़ने में काफी ज़्यादा easy है यह POCO M2 Pro 200 gram के उपर है थोड़ा सा बलकी लगता है मतलब अगर आपको बड़े phones की आदत नहीं है थोड़ी दिक्कत यहाँ पे हो सकती है back design की बात करें तो मुझे POCO M2 Pro का design थोड़ा ज़ादा पसंद है यह एक नए type का square camera module यहाँ पे use किया गया है और पीछे आपको glass back मिल रही है थोड़ी ज़ादा premium feeling है realme 6 में आपको plastic back मिल रही है और वैसे यह भी अच्छा कासा premium feel होता है पर plastic की problem की होती है की scratch थोड़ा जल्दी होता है तो आप देखोगे बहुत धियान से देखने पे छोटे-छोटे से आपको यहाँ पे scratches नजर आ रहे होंगे और उसका अलावा यह जो camera design है यह भी अप काफी पुराना हो चुका है realme को यह जल्दी बदल देना चाहिए दोनों फोन्स पे आपको side mounted fingerprint scanner मिल जाते है दोनों फोन्स पे नीचे headphone jack और type-c port मिल जाता है दोनों फोन्स पे आपको triple card slot मिल रहे हैं तो आप 2 4G SIM और 1 microSD card डाल सकते हो एक चीज़ जो Poco M2 Pro के पाथ extra है कि आपको infrared blaster मिल रहा है वो चीज़ हमें realme 6i में नहीं मिलती है तो Poco M2 Pro पे आपको glass build और infrared blaster मिल रहा है जबकि realme 6i थोड़ा lightweight और थोड़ा easy to handle है तो यह वाला round आपकी personal choice पे depend करता है बागी की तरफ आजाते हैं दोनों फोल्ड में आपको punch hole वाली display मिल रही है कलावा जो bezels हैं जो chin वगेरा है almost similar level की है यह दोनों ही LCD screens हैं दोनों पे ही आपको full HD plus resolution मिल जाती है दोनों पे ही आपको widevine L1 का support भी मिल जाता है और on paper यहाँ पे जो maximum brightness है realme 6i की थोड़ी जादा है 480 nits पर real life में ऐसा कुछ जादा difference मुझे नहीं दिख रहा है दोनों ही phones पे brightness level अच्छे खासे हैं viewing angles अच्छे खासे हैं multimedia experience दोनों पे ही काफी अच्छा मिल रहा है side by side compare करके बहुत हलका सा मुझे बोलना हो तो अगेन यहाँ पे काफी similar थी performance है जो loudness है जो music quality है दोनों ही काफी same मुझे लगी दोनों speakers पे performance पे आजाते हैं तो दोनों phones के base model में हमें 4GB RAM मिल रही है 64GB storage मिल रही है realme 6i में बस आपको एक 664 वाला model और मिलेगा जबकि Poco M2 Pro में आपको 6128 वाला model भी मिल जाएगा और यहाँ पे realme 6i के पास जो advantage है कि यहाँ पे हमें 90Hz refresh rate की screen मिल रही है तो उसके वरे से जब आप day-to-day usage होता है जब आप Instagram कर रहे हो जब आप normal scrolling कर रहे हो या कुछ भी app opening closing आपकी हो रही है यह सब चीज थोड़ी extra smooth feel होती है यह चीज Poco M2 Pro obviously miss करता है तो यहाँ पे सारी animations ऐसा लगती है थोड़ा ज़ादा time लगा रही है और obviously scrolling वगेरा में वो मज़ा नहीं आता है इसके लिए प्रोसेसर की बात करें तो realme 6i पे हमें मिलता है Helio G90T Poco M2 Pro पे है Snapdragon 720G की काफी नया प्रोसेसर है power efficient 8 nanometer process पे बना है G90T को थोड़ा time हो गया है 12 nanometer process पे यह based है और G90T को फाइदा हो जाता है कि यहाँ पे GPU हमें flagship level का मिल रहा है Mali G76 आप देखोगे हैं यहाँ पे Geekbench scores में थोड़ा सा आगे है Snapdragon 720G एक बड़ speed test भी करके देख लेते हैं तो recent apps मैंने सारी अटा दी है आपने देखा काफी हलका सा फरकता थोड़ा बहुत advantage Poco M2 Pro के पास है आप ओपनिंग टाइम्स में पर वही जैसा मैं आपको बता रहा था कि अगर आप जेनरली यूज करोगे तो Realme 6i थोड़ा जादा smooth feel होता है अपने refresh rate की वज़े से PUBG लोड़ करके भी एक बड़ देख लेते हैं यहां पर Realme 6i में थोड़ा सा पहले लोड हो गया अब graphic settings के अगर बात करूँ तो यहां पर एकदम same है मामला HD high पे आप maximum चला सकते हो और smooth पे shift करके भी आपको ultra तक का option मिलता है और इन दोनों फोन्स पे दोनों प्रोसेसर्स पे हम काफी सारी gaming कर चुके हैं हीटिंग होने लगती है और अगर आप देड़ गंटा दो गंटा लगातार game खेलोगे तो हो सकता है थोड़ी बहुत throttling आपको देखने को मिल जाए और एक जो सबसे बड़ा benefit होता था G90T का कि यहां पर आपको smooth extreme का default option मिल जाता था वो भी डिसेबल कर दिया गया है तो मेरे साब से ऐसा कुछ benefit भी इसके पास नहीं है और definitely 720G एक बेटर option बन जाता है software experience पर आजाते हैं दोनों फोंस पर android 10 हैं दोनों फोंस पर android 11 जल्दी आ जाना चाहिए और software देखो अपनी अपनी choice होती है मी UI से मेरी बस एक problem है कि यहाँ पर यह जो notifications का भंडार यह लगाता है मतलब कभी भी आप सुबह आटके phone देखो random से random notifications आई होती है कोई auntie अपना dance दिखा रही होती है कोई दीदी आपको miss कर रही होती है मतलब Realme UI पर भी ऐसी notifications आती है यहाँ पर आप देखो at least थोड़ा clean लग रहा है मामला ब्राउजर ने आप भेजी भी है random notification बट वो सब ग्रुप होके एक line में आ जाती है ऐसे ही app market की जो notification है वो भी सारी एक साथ एक ग्रुप में पड़ी है obviously bloatware और falto की apps आपको काफी जादा दोनों में install मिलती है और उसमें ऐसे कुछ दिक्कत नहीं है अपने use case आप से आप uninstall कर सकते हो चीजे और काफी सारे privacy के issues जो हम सुन रहे थे cleaner apps में और जो pre-installed apps हैं Poco और Realme दोनों बोल चुके हैं कि यह जो भी apps हैं hello वगेरा यह अब से उनके phones में आपको नहीं दिखेंगी और अगर अब भी होंगी भी तो एक software update के साथ यह सारी चीज़े clean हो जाएंगी अब इसके लवा दोनों फोन पे जो fingerprint है काफी तेज काम करता है और मुझे तो काफी अच्छी लगती है पोजिशन पेस अनलॉक भी एक बार टेस्ट कर लेते है तो अगर यह भी काफी सही काम कर रहा है रियल्मी 6i पे थोड़ा ज़ादा तेज मुझे बस लग रहा है इसके लिए जो call quality है जो wifi performance है उसमें मुझे दोनों फोन से दिक्कत नहीं होई और SAR value की बात करें तो Poco M2 Pro की थोड़ी सी कम है head वाली value ज़कि body वाली value Realme 6i की थोड़ी better है नेक्स ही जाते हैं battery life पे तो Poco M2 Pro के पास काफी advantage है बड़ी battery यहाँ पे है यहाँ पे अराम से आप 7 गंटे के उपर का screen on time निकाल सकते हो जबकि Realme 6i पे आप 5.5-6 गंटे का screen on time निकाल पाओगे जो की उतना बुरा नहीं है एक दिन आपका तब भी कड़ जाएगा पर Poco M2 Pro में आप थोड़ा जादा निश्चिंत रह सकते हो तो Realme 6i पे 30W charging का support हमें मिलता है पर box में सिर्फ 20W charger है जबकि Poco M2 Pro में हमें 33W की fast charging मिलती है पर 20W charging के साथ भी काफी तेज़ चार्ज हो जाता है Realme 6i और अगर आप अलग से 30W charger ले लोगे या 30W वाला power bank ले लोगे तो सिर्फ एक घंटे में ये full charge हो जाएगा इन दोनों का पूरा battery drain test, charging test मैंने किया हुआ है लिंक आपको यहाँ पर मिल जाएगा फाइल से जाती है camera's, यहाँ पर एकदम same camera setup है दोनों पर quad camera's है, same 48MP primary है ultrawide भी same है, एक macro है, depth है in fact जो selfie camera है, वो भी एकदम same है, on paper 16MP का तो सबसे पहले 48MP shot में आप देखोगे दोनों phones ने highlights overexpose कर दी है पर zoom in करके Poco X2 में shadows एकदम dark हो गई है और details भी Realme 6i में थोड़े से better लग रहे है यह एक बहुती प्यारे आसमान का बहुती difficult shot आप देखोगे, सूरज के around Poco M2 Pro ने काफी अच्छा maintain किया है और उपर से देखने में उतना difference पता नहीं चल रहा है बट zoom in करके details बहुत जादा better पकड़े है Poco M2 Pro ने Realme 6 आया तो कुछ जादा ही soft लग रहा है अब इस वाले shot में Poco ने पूरी image को bluish कर दिया है Realme में थोड़े better colors आए है पर zoom in करके details Poco में थोड़े से sharp लग रहे है यह वाले shot एकदम sunset पे लिया था और dark तो था but again Poco ने कुछ जादा ही dark कर दिया है और पूरी purple से कर दिया image इस वाले shot में दोनों फोले ने काफी अच्छी maintain करी है dynamic range बट zoom in करके again Poco की photo थोड़ी जादा sharp लग रही है और यह generally इसलिए भी होता है क्योंकि Poco की processing में थोड़ी over sharpening होती है और zoom in करके अगर मैं कोई differences नहीं दिखाऊंगा तो overall काफी similar सी performance यहाँ पे लगी wide angle से यह वाला shot और जादा dramatic लग रहा है और zoom in करके दोनों ही photos काफी soft हैं obviously main camera की performance नहीं match कर पाते हैं यह और शार इसी चीज़ को चुपाने के लिए दोनों की wide angle को जादा saturate कर देते हैं picture को यहाँ पे again Poco में over sharpening हो रही है तो details थोड़े sharp लग रहे हैं बढ़ अगर आप corners में देखोगे तो काफी noise भी extra हो गई है Poco में और overall दोनों की wide angle मुझे थोड़े inconsistent लगे जैसे इस वाले shot में Realme थोड़ा जादा dark हो गया है Poco यहाँ पे better है जबकि इस shot में Poco ने अपने आपको एकदम dark कर लिया है और Realme थोड़ा better कर रहा है और overall wide angle performance में एकदम same level की बोलूँगा Macros में Poco के पास फायदा है एक तो higher resolution sensor है और दूसी चीज़ आप tap to focus कर पाते हो Realme में तो मैं एक भी बार focus में photo लही नहीं पाया Macros में clearly Poco better है अब उसी sunset का फिर से benefit उटाया मैंने इस selfie के साथ आप देखो के Realme में थोड़ा wide है frame बट Poco में थोड़ी ज़ादा sharp लग रही है picture विस वाले shot में Poco ने मेरे face को कुछ ज़ादा ही red कर दिया है Realme थोड़ा better है और उसके लावा जो edge cutout वगेरा है वो almost similar ही है दोनों पे Realme में सारी smoothing off करने के बाद भी कुछ default से थोड़ी बहुत smoothing वो कर देता है थोड़ी soft सी लगने लगती है शकल Poco में थोड़ी sharp लगती है low light selfies के लिए दोनों ही phone अच्छे नहीं है Poco तो एकदम give up पर देता है Realme में at least आपको night mode मिल जाता है पर उससे भी काफी ज़्यादा noisy सी picture आती है दोनों phone में आप selfie flash यूज़ कर सकते हो और यहाँ पे performance काफी similar सा है अब यह 48MP Samsung sensor जो है low light में काफी सफर करता है night mode on करके भी Poco पे ज़्यादा फरक नहीं पड़ा Realme में at least थोड़ी light आपको मिल जाती है और wide angle तो दोनों के बिलकुली बेकार है low light के लिए बट again realme के बास benefit है कि यहाँ पे आपको at least night mode option मिलता है same photo flash चला के लिए Poco ने white balance एकदम हिला दिया है Realme में थोड़ी natural दिखने वाली photo आई है इन camera से भी same चीज है colors Realme ने थोड़ी better पकड़े है बट अगर आप zoom in करके देखोगे तो Poco की photo में ज़ादा details आ रहे है और overall low light में यही trend मैंने observe किया Realme की photo थोड़ी ज़ादा bright लगती है उपर से देखने में बट जो actual detail होता है zoom in करके वो Poco में better होता है wide angle में again Realme ज़ादा light capture कर पाया है Poco में काफी सारे areas एकदम ही dark है बट जिस area में light है वहाँ पे Poco की image better है दोनों फोन में आप 4K 30fps video record कर सकते हो और sound recording quality मुझे दोनों पे ही काफी similar सी लगी तो 4K video recording आप कर रहे है Poco M2 Pro Realme 6i में से आप देख सकते हो दोनों फोन पे कैसे colors मिल रहे हैं कैसे details मिल रहे हैं sound quality किस टाइप की मिल जाती है मेरे पीचे इस टाइम काफी तारी पानी के आवाज भी आ रही है तो noise cancellation कैसी हो रही है ये भी हमें थोड़ा पता दिल जाएगा 4K पे दोनों पे आपको stabilization नहीं मिल रही है बट video quality Poco थोड़ी better handle करता हुआ लग रहा है Realme पे थोड़े जटके से दिख रहे हैं exposure change के इसके लाब आप दोनों फोन पे आप wide angle से 1080p video record कर सकते हो Realme में frame थोड़ा ज़ादा wide लगता है बट उसके वरे से distortion भी होता है जबकि Poco में थोड़ा छोटा होता है frame बट थोड़ी stabilized आपको video मिलती है इसके लाब आप Realme में आपको super stable mode मिल जाता है Poco में normal stabilization आपको मिलती है और अगेन यहाँ पे Poco थोड़ा बेटर काम करता हुआ लग रहा है मुझे Selfie camera से video recording कर रहे है Poco M2 Pro Realme 6i में से आप देख सकते हो कैसे color जहाँ पे मिल रहे है dynamic range कैसे मिल रही है details कैसे मिल रहे है और sound recording मेरी आपको किस type की मिल रही है Realme 6i की selfie video में कुछ अलगी sharpness बढ़ जाती है यार face की और आप देखो के पीछे exposure भी यह better handle कर रहा है Poco में एकदम overexposed चल रहा है आसमान और final चीज़ रियल्मी में आप 240fps की slow-mo record कर सकते हो जबकि Poco में आपको 960fps का भी option मिल जाता है एक second की और overall यहाँ पे एक camera winner चुनना हो तो I think Poco M2 Pro मुझे थोड़ा जाधा consistent लगा वैसे बहुती जाधा similar है यहाँ पे दोनों की performance थोड़े बहुत कुछ-कुछ advantages है जैसे Poco पे आपको macros बेटर मिल रहे है वीडियो में थोड़ी stabilization बेटर मिल रही है Realme 6i में selfie video थोड़ी बेटर है selfie night mode है, ultra wide night mode है अब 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 में camera की performance भी ऐसी नहीं है कि सिर्फ उसकी वज़े से मैं किसी एक को reject कर दूँ in fact अगर आप zoom in करकर के ढूनोगे नहीं तो आपको शायद differences भी नहीं समझ आएंगे दोनों में कुछ भी pros and cons की बात करते है Realme 6i में हमें क्या चीज़ बेटर मिल रही है यहाँ पे थोड़ा ज़ादा light weight, थोड़ा compact design है 90Hz refresh rate है जिससे day-to-day experience आपका काफी ज़ादा smooth रहेगा और charging speed आपको यहाँ पे अच्छी मिल रही है एक गंटे में यह phone पूरा charge हो सकता है Poco M2 Pro पे क्या चीज़े बेटर है यहाँ पे आपको infrared blaster मिल रहा है आपको snapdragon processor मिल रहा है तो gaming थोड़ी consistent है उसके लावा battery life में इसके पास advantage है macro photos थोड़ी बेटर लेता है और video recording में थोड़ी बेटर मुझे stabilization लगी तो Realme 6i का price start है 13,000 रुपे से Poco M2 Pro आएगा 14,000 रुपे का और यहाँ पे इती सारी चीज़ें similar हैं कि मैं आपको एक clear winner, एक clear loser नहीं बिता सकता दोनों ही phones बहुत जादा अच्छे है Realme 6i के पास advantage है कि 1000 रुपे सस्ता भी यह है इसकी बस वो ही एक दिक्कत है कि G90T है जो heavy gaming में उतना अच्छा sustain नहीं करता है और वो advantage Poco M2 Pro को मिल जाता है यहाँ पे आप अराम से gaming कर सकते हो और देखो फोन यह भी बहुत बढ़िया है premium build quality है performance अच्छा खासा है cameras भी अच्छे है battery life जबरदस्त है और मैं अपनी तरफ से बता हूँ तो मैं gaming जादा नहीं करता हूँ और में लिए यह day-to-day experience थोड़ा जादा matter करता है और उस चीज में एक बार अगर आप high refresh rate screen यूज़ करके देख लोगे तो फिर 60 Hz में वो मजा नहीं आता है मतलब हमेशा ऐसा लगता है कि यार काश यहाँ पे वो मखन फीलिंग आ रही होती और इसलिए यहाँ पे आपका use case बहुत important है देखो अगर आप regular gaming करते हो और आप उसी साब से एक phone डूण रहे हो तो Poco M2 Pro best choice है अंडर 15000 और अगर gaming आपके लिए उतनी important नहीं है इस वीडियो के इतना ही आप बताओ आपको कैसा लगा यह comparison और इससे आपको कुछ डाउट सॉल हो है तो नीचे comment करके ज़रू बताना और कुछ questions है obviously Twitter पर आप उसे directly फूट सकते हो मैं में बताओ उसे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई